हिंदू नफरत नहीं फैला सकता। और BJP 24 घंटा नफरत, हिंसा, नफरत, हिंसा।
पूरे हिंदू समाज को हिंसक कहना ये गंभीर विषय है।
जो अपने आप को हिंदू कहते हैं वो हिंसा की बात करते हैं, हिंसा करते हैं।
संसद में ऐसी तस्वीर आज से पहले नहीं दिखी होगी। संसद में विपक्ष का आक्रामक अंदाज पिछले 10 साल में नहीं दिखा होगा और संसद में धर्म और आस्था के नाम पर महाभारत इससे पहले नहीं हुई, क्योंकि हाथों में भगवान शिव की तस्वीर लिए rahul gandhi ने उस मुद्दे को छेड़ दिया है जिस पर सदन में संग्राम छिड़ चुका है।
सर, शिवजी की फोटो नहीं दिखा सकते सर?
एक मिनट माननीय सदस्य,
सर, शिवजी की फोटो मना है सर?
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, नो, एक मिनट, एक मिनट प्लीज।
सर मना है तो रख देता हूं सर। मेरे भाषण के बीच
rahul gandhi सदन में सत्य, अहिंसा और साहस की बात कर रहे थे। भगवान शिव के त्रिशूल को अहिंसा का प्रतीक बता रहे थे। तभी उन्होंने हिंदू और सनातन को लेकर जो बात कही उस पर वो खुद घिर गए। rahul gandhi ने कहा, जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो 24 घंटे हिंसा, नफरत, असत्य करते रहते हैं, ये हिंदू है ही नहीं।
और जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो 24 घंटा हिंसा, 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 नफरत, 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 असत्य, सत्य, असत्य। आप हिंदू हो ही नहीं। Just get me that picture of Shiva. Hindu धर्म में साफ लिखा है, सत्य के साथ खड़ा होना चाहिए, सत्य से पीछे नहीं हटना चाहिए, सत्य से नहीं डरना चाहिए। अहिंसा हमारा प्रतीक है। अभय मुद्रा ऐसे कीजिए, ऐसे कीजिए, अभय मुद्रा।
rahul gandhi के असली हिंदू और हिंसक हिंदू वाले बयान पर अब घमासान छिड़ गया है।
गंभीरता से लेना चाहिए।
pm modi और अमित शाह जैसे महारथी भी इस संग्राम में उतर चुके हैं और हिंदू का अर्थ बता रहे हैं।
पूरे हिंदू समाज को हिंसक कहना ये गंभीर विषय है।
नहीं नहीं नहीं, नरेंद्र मोदी जी पूरा हिंदू समाज नहीं है, BJP पूरा हिंदू समाज नहीं है, आरएसएस पूरा हिंदू समाज नहीं है।
भूपेंद्र यादव जी,
ये ठेका नहीं है BJP का।
pm modi ने इस दौरान बीच में ही उठकर rahul gandhi को रोका और कहा कि यह बात बहुत गंभीर है, पूरे हिंदू समुदाय को हिंसक कहना गंभीर विषय है। तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि नियमों के तहत इस तरह के बयान नहीं दिए जाने चाहिए।
शोर शराबा कर कर इतने बड़े वाक्य को छिपाया नहीं जा सकता। विपक्ष के नेताजी ने कैटेगोरिकली कहा है कि जो अपने आप को हिंदू कहते हैं वो हिंसा करते हैं। मैं फिर से रिपीट करना चाहता हूं, उनका वाक्य था, जो अपने आप को हिंदू कहते हैं वो हिंसा की बात करते हैं, हिंसा करते हैं। मान्यवर, इस देश में शायद इनको मालूम नहीं है, करोड़ों लोग अपने आप को गर्व से हिंदू कहते हैं, गर्व से हिंदू कहते हैं। क्या वो सभी लोग हिंसा की बात करते हैं, हिंसा करते हैं? हिंसा की भावना को किसी धर्म के साथ जोड़ना और ये सदन में और संवैधानिक पद पर बैठे हुए व्यक्ति ने, मैं मानता हूं मान्यवर, उन्होंने इसकी माफी मांगनी चाहिए।
rahul gandhi को सदन में माफी मांगनी चाहिए, यानी अब rahul gandhi से हिंदू के अपमान पर माफी की मांग शुरू हो चुकी है और मुद्दा पूरी तरह धर्म पर कन्वर्ट हो चुका है।
हिंसा नहीं फैला सकता Hindu, नफरत नहीं फैला सकता।
Bureau report, news 18।
rahul gandhi के संसद में दिए गए बयान पर BJP पूरी तरह से हमलावर हो गई है। पहले सदन में pm modi ने राहुल के बयान को देश भर के हिंदुओं का अपमान बताया। वहीं अब इस मामले में सीएम योगी ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है।
सीएम योगी ने कहा कि मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति में congress डूबी हुई है। rahul gandhi एक्सीडेंटल हिंदू कहने वाली जमात के शहजादे हैं। सीएम योगी ने कहा, rahul gandhi को करोड़ों हिंदुओं से माफी मांगनी चाहिए क्योंकि rahul gandhi ने भारत माता की आत्मा को लहूलुहान किया है।
साथ ही उन्होंने कहा कि हिंदू भारत की मूल आत्मा है, हिंदू सहिष्णुता उदारता का पर्याय है। आपको सीएम योगी का बयान सुनाते हैं।
हिंदू भारत का मूल समाज है।
भारत की आत्मा है। स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था कि गर्व से कहो हम हिंदू हैं। हिंदू कोई जाति सूचक शब्द नहीं है, कोई संप्रदाय सूचक शब्द नहीं है। मत और पंथ से अलग भारत की मूल आत्मा है। से rahul gandhi के इस बयान ने, जिसमें हिंदुओं को बारे में जो टिप्पणियां की हैं, यह सत्य से परे, भारत की मूल आत्मा को लहूलुहान करने जैसा है। भारत माता के लहूलुहान करने के इस प्रकार के दुर्भाग्यपूर्ण बयान के लिए से rahul gandhi को देश की जनता से माफी मांगनी चाहिए।
इंडिया गठबंधन में congress और अन्य सभी पार्टियां जानती हैं कि अगर डिप्टी स्पीकर के लिए चुनाव हुआ तो उनकी हार तय है। इसके बावजूद वो अवधेश प्रसाद को बतौर उम्मीदवार पेश कर रहे हैं,
ताकि BJP को पसोपेश में डाल सकें। साथ ही विपक्ष की रणनीति अयोध्या के बहाने अपनी राजनीति चमकाने की भी है,
क्योंकि जिस फैजाबाद के सांसद को डिप्टी स्पीकर के लिए आगे किया जा रहा है वो अवधेश प्रसाद दलित समुदाय से आते हैं।
इसी पर आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं।
अयोध्या के बाद हिंदू और हिंदुत्व पर जिस तरह सियासी बयानबाजी हो रही है, जिस तरह विपक्ष सरकार को घेरने की कोशिश में है, उससे तो साफ है कि इंडिया गठबंधन अब BJP पर दबाव बनाने के लिए साम दाम दंड भेद का इस्तेमाल कर रहा है। क्योंकि जिस चेहरे की चर्चा चुनावी परिणाम के बाद हुई, उसी चेहरे को अब डिप्टी स्पीकर के लिए आगे बढ़ाया जा रहा है। डिप्टी स्पीकर पद पर विपक्ष की पहली पसंद अवधेश प्रसाद है। ममता बनर्जी की तरफ से अवधेश के नाम का प्रस्ताव दिया गया और आम आदमी पार्टी ने भी अवधेश प्रसाद का समर्थन किया। दरअसल इंडिया गठबंधन में congress और अन्य सभी पार्टियां जानती हैं कि अगर चुनाव हुआ तो उनकी हार तय है। इसके बावजूद वे अवधेश प्रसाद को बतौर उम्मीदवार पेश कर रहे हैं ताकि BJP को पासोपेश में डाल सके। वे चाहते हैं कि BJP को सर्वसम्मति से डिप्टी स्पीकर पद के लिए दबाव बनाया जा सके। हालांकि गलत नहीं है कि BJP सर्वसम्मति से ये कुर्सी विपक्ष को देगी, इधर सपा भी congress को अयोध्या के बहाने पछाड़ने की तैयारी में है।
तो सर, सदन में डिप्टी स्पीकर पद के लिए क्या आपकी पार्टी कोई कैंडिडेट ला रही है?
देखिए, जो अन्य दलों का फैसला होगा और अन्य दल अगर चाहते हैं कोई इस तरह का, और ये बात पहले भी कही गई कि डिप्टी स्पीकर विपक्ष को मिलना चाहिए, डिप्टी स्पीकर विपक्ष का हो। पीडीए के साथ साथ BJP भारत की जनता से घबरा रही है, क्योंकि भारत की जनता जागरूक हो गई है। आज पढ़े लिखे लोग हैं, जागरूक लोग हैं, समझदार लोग हैं, वो अपने अधिकारों को समझते हैं।
डिप्टी स्पीकर के पद पर विपक्ष की तरफ से आपके नाम भी आगे आ रहा है कि आपको डिप्टी स्पीकर का उम्मीदवार बनाया जा सकता है।
आने दीजिए, आने दीजिए, wait for few bar, wait for few time, आने दीजिए, सब तब बात करेंगे।
सर, क्या आपको लगता है बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आपके ऊपर?
हम तो हमेशा जिम्मेदारियों का निर्वहन किया है।
जिस तरह Lok Sabha चुनाव में BJP ने अयोध्या का मुद्दा उठाया था, कुछ उसी तरह चुनाव परिणाम के बाद इंडिया गठबंधन अयोध्या के जरिए सियासी संदेश देने की कोशिश में है, क्योंकि अवधेश प्रसाद अयोध्या की फैजाबाद Lok Sabha सीट पर करीब 50,000 वोट से जीत दर्ज किए हैं और विपक्ष उनके जरिए नया प्लान तैयार कर रहा है।
देश की जनता ने और धर्म की राजनीति को नकार दिया है और इसका उदाहरण, जीता जागता उदाहरण हमारे जहां से हम जीत के आए हैं अयोध्या से, तो वहां की जनता ने पूरी तरह से इस बात को नकार दिया है कि अब देश में धर्म की राजनीति नहीं चलेगी।
यानी ये तो तय है कि BJP सर्वसम्मति से डिप्टी स्पीकर की कुर्सी विपक्ष को नहीं देगी, लेकिन जिस तरह अवधेश प्रसाद के नाम अयोध्या पर माहौल बनाया जा रहा है, वो विपक्ष की सोची समझी रणनीति का हिस्सा है। Bureau report, news 18।
एक तरफ संसद में rahul gandhi की तरफ से दिए हिंदू वाले बयान पर संग्राम छिड़ा है, तो दूसरी तरफ congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने राज्यसभा में स्पीकर बंद करने के साथ कई मुद्दों को एक साथ उठा दिया,
जिस पर जबरदस्त हंगामा हुआ है। आपको रिपोर्ट दिखाते हैं कैसे पेपर लीक से अग्निवीर के मुद्दे पर विपक्ष ने सरकार को घेरने की पूरी कोशिश की है।
वाजपेयी के जैसे नेता अगर होते तो ये नौबत नहीं आती थी। मंगलसूत्र, भैंस लेना, जमीन लेना और लोग मुजरा, ऐसे शब्द नहीं आते थे।
मान्यवर, दिल्ली में दिन दहाड़े हजारों सिख भाइयों का कत्लेआम उनके शासन में हुआ।
और BJP 24 घंटा नफरत, हिंसा, नफरत, हिंसा नफरत, हिंसा।
मेरा आपसे आग्रह है कि ये सदन ऑर्डर में रहना चाहिए, नियमों के अनुसार रहना चाहिए। ये हम सभी सदस्यों का आपसे विनती है।
ये सत्र हंगामेदार है, जोरदार है, असरदार है।
This will not go on record.
ये sir, ये भाषा प्रधानमंत्री की भाषा है, ये भाषा प्रधानमंत्री की है, प्रधानमंत्री की भाषा है।
No, this will not go on record. This will not, this is derogatory, this is defamatory, unexpected of a mature leader.
मैं बोल रहा हूं।
No, this will not go on record. नहीं खड़गे जी,
विपक्ष का आक्रामक अंदाज है। माइक से लेकर पेपर लीक पर छिड़ा घमासान है। इस सत्र में सियासी संग्राम है।
कई मान्य सदस्य बाहर ये आरोप लगाते हैं कि माननीय अध्यक्ष या पीठासीन अधिकारी या आसन पर बैठे व्यक्ति माइक बंद कर देते हैं। आप बरसों तक, आपको कई साल हो गए, आपका अनुभव है।
सदन में अभिभाषण पर चर्चा का दिन था, लेकिन केंद्रीय एजेंसियों के दुरुपयोग, नीट और अग्निपथ जैसे मुद्दे को लेकर विपक्ष ने सरकार को घेरा और बात अहंकार और घमंड पर आ गई। इस दौरान दोनों सदनों में जमकर हंगामा हुआ।
ईडी, IT, CBI जैसे संस्थाओं का भी दुरुपयोग कंपनियों से पैसे वसूल में किया गया। अब सर, इन संस्थाओं के
खड़गे जी, खड़गे जी,
केवल विपक्षी नेताओं और सच लिखने बोलने वालों को Target करा, यह संविधान का अपमान नहीं और क्या है?
खड़गे जी, खड़गे जी, खड़गे जी, खड़गे जी, एक सेकंड, एक second. Leader of the house, Kharge ji, leader of Kharge ji, leader of the house, एक बार please, please observe sir, observe.
जनता द्वारा चुनी गई सरकारें गिराने और विधायकों को खरीदने तोड़ने का काम किया, यह संविधान का अपमान है।
Kharge ji, Kharge ji, Kharge ji,
राज्यसभा में माइक बंद करने के मुद्दे पर जबरदस्त हंगामा हुआ। congress के राज्यसभा सांसद प्रमोद तिवारी ने congress के नेताओं के माइक बंद करने का आरोप लगाया। congress के आरोप पर राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ गुस्सा हो गए और कहा कि ऐसे आरोप सहने लायक नहीं हैं। उन्होंने कहा कि यहां माइक बंद नहीं होता है। उन्होंने कहा कि आपको टेक्नोलॉजी समझनी चाहिए।
आसन से व्यवस्था के अनुसार माइक का कंट्रोल चलता है। माइक का कंट्रोल रिमोट कभी भी आसन पे बैठे वाले व्यक्ति पे नहीं होते। आसन पर आप भी बैठते हैं, सब दल के व्यक्ति बैठते हैं और सभी दल के सभापति तालिका के सदस्य इसी तरीके से सदन चलाते हैं, चाहे किसी भी दल का सदस्य हो। और ये आसन की हमेशा मर्यादा रही है।
ये भाषा प्रधानमंत्री की भाषा है, ये भाषा प्रधानमंत्री की है, प्रधानमंत्री की भाषा है।
this will not, this is derogatory, this is defamatory, unexpected of a mature leader.
मैं बोल रहा हूं।
No, this will not go on record. नहीं खड़गे जी, this will not go on record. This will not go on record. Kharge ji, Kharge ji, Kharge ji, Kharge, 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 Sit down, sit down, sit down.
संसद के चालू सत्र का आज छठा दिन है, लेकिन इस दौरान विपक्ष ने सरकार को घेरने की कोशिश में सदन से वॉकआउट कर दिया। उससे पहले सदन में हर मुद्दे उठे, चाहे पेपर लीक हो या संविधान, चाहे मणिपुर हो या अग्निवीर, विपक्ष ने हर मुद्दों को तूल दिया और पूरा सदन हंगामे की भेंट चढ़ गया। Bureau report, news 18।
आजादी के 75वें साल में देश से अंग्रेजों के एक और निशाने का खात्मा हो गया है। 1 जुलाई 2024 यानी कि आज से देश में नया कानून लागू हो गया है।
वो कानून जिसने दंड की बुनियाद को खत्म करके न्याय को अपनी बुनियाद बनाया है। भारतीय न्याय संहिता क्या है, इससे आम लोगों की जिंदगी में क्या बदलाव आने वाला है और क्या कुछ पहली बार हुआ है, आइए पहले इसे समझते हैं।
तो आपको ये समझाएं कि भारतीय न्याय संहिता में पहली बार आतंकवाद की व्याख्या की गई है और पीड़ित को कहीं भी एफआईआर दर्ज कराने का अधिकार होगा। हत्या, लूट और दुष्कर्म में भी ऑनलाइन एफआईआर दर्ज करवाई जा सकती है।
और केस दर्ज होने से लेकर फैसले की समय सीमा भी तय होगी। राजद्रोह की जगह अब देशद्रोह कानून बन चुका है। मॉब लिंचिंग पर उम्र कैद या मौत की सजा का प्रावधान है।
पुलिस के पास भगोड़े अपराधियों के संपत्ति जब्त करने का भी अधिकार होगा। तो वहीं नया कानून आते ही विपक्ष ने इसके खिलाफ मोर्चा खोल दिया है।
और किसी ने इसे बड़ा कानूनी संकट बताया तो किसी ने जल्दबाजी में लाया गया कानून बताया, जिस पर गृह मंत्री अमित शाह ने हर आरोप का जवाब दिया है।
सुनिए।
आने वाले दिनों में एक बहुत बड़ी समस्या और संकट भारत की जो न्यायपालिका है और भारत की जो फौजदारी के कानून की प्रणाली है उसके लिए खड़े होने वाली है।
अंग्रेजों के बनाए हुए कानून निरस्त होकर भारत की संसद ने बनाए हुए कानून आएंगे। दंड की जगह न्याय लेगा, देरी की जगह स्पीडी ट्रायल और स्पीडी जस्टिस मिलेगा। और पहले सिर्फ पुलिस के अधिकारों की रक्षा की गई थी, अब पीड़ितों के अधिकारों की रक्षा और जो कंप्लेनेंट है इसके भी अधिकारों की रक्षा करने का काम होगा।
और इस बीच rahul gandhi के बयान से जुड़ी एक और बड़ी खबर आ रही है। अयोध्या को लेकर rahul gandhi के बयान पर सीएम योगी ने lok sabha में नेता विपक्ष rahul gandhi पर निशाना साधा है।
सीएम योगी ने कहा कि congress और rahul gandhi अयोध्या को बदनाम करने की साजिश रच रहे हैं। अयोध्या में 1733 करोड़ मुआवजा बांटा गया।
और आज जब अयोध्या अपने वैभव की पुनर्स्थापना के लिए फिर से पूरी दुनिया को अपनी ओर आकर्षित कर रही है, तो congress कैसे इसको अच्छा मान सकती है? श्री rahul gandhi का बयान झूठ का एक पुलंदा है। सच्चाई ये है, अयोध्या के अंदर 1733 करोड़ रुपए केवल मुआवजे के रूप में अयोध्या वासियों को प्रदेश सरकार ने उपलब्ध करवाए हैं, चाहे वह भक्ति पथ हो, राम पथ हो, जन्मभूमि पथ हो, चाहे वह एयरपोर्ट के निर्माण का हो, चाहे वह 14 कोसी परिक्रमा के मार्ग का हो, एक एक वहां के नागरिक को जिसके नाम पे जमीन थी, जिसके नाम पे दुकान थी, जिसके पास दुकान का पोजीशन था, उन्हें प्रॉपर कंपनसेशन दिया गया। प्रॉपर कंपनसेशन देने के साथ ही जो दुकानें थीं, जो अपने पीछे दुकान बना सकते थे, उनके लिए उस प्रकार की एफआईआर में छूट दी गई। जिन लोगों के पास उस प्रकार की स्पेस नहीं थी, उनके लिए मल्टी लेवल कॉम्प्लेक्स बना करके वहां पर उन्हें शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में उन्हें स्थान देने की कार्य को आगे बढ़ाया गया। श्री rahul gandhi के बयान सत्य से परे हैं, झूठ का एक पुलंदा है, उत्तर प्रदेश और अयोध्या को बदनाम करने की साजिश है।